हेलो एवरिवन वेल्कम टू अड़ाट 24 7 क्लास 9 10 10 चैनल आई एम सौरप शमर और आज की सेशन में मैं आप लोग को सिखाऊंगा कैसे हम ग्रूप डेटा का मीन कैलकूट करते हैं तो बेसिकली ग्रूप डेटा का मीन जब हम कैलकूट करते हैं तो उसके थ्री मैथड्स होते आप देखना चाहोगे तो वीडियो को लास्त तक जरूर देखीगा तो देखो यहाँ पर जैसी हमारे पास एक कोशिन है यह डेटा आपके पास दिया वह है इसमें आपको मीन कैलकूट करना है तो सबसे पहले मैं इस डेटा का मीन कैलकूट करता हूँ डेरेट मैथड से त कौन से मैथड का डेरेट मैथड में जब हम मीन कैलकूट करते हैं तो सबसे पहले फॉर्मलिक अकॉर्डिंग मुझे एकस आई चाहिए एकस आई हम निकाल निकते हैं कैसे निकालते हैं कि सर यह जो हमारे पास क्लास की वैलू दीवी है तो हम यहाँ पे 20 इसमें एड करते जाते हैं तो 11010 के बाद 130 then 150 then 170 then 190 यह हमारे पास आ गया एकस आई की वैलू अब अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला हमें क्या करना एकस आई को मल्टिप्लाय करना किससे एफ आई से तो देखिए सर एफ आई की यह रही वैलू इस एकस आई की वैलू यह रही इनको मल्टिप 20 और यह एक 0 176 102 होता है तो 102 और यह 0 19 को 10 से आगर हम मल्टिप्लाय करते 190 और यह 0 इन सबको अब एड़ करते हैं क्योंकि फॉर्मूला यह ही क्या रहा है सिग्मा सिग्मा का मतलब सम तो इन सबको एड़ करें तो 0000 two or two four or two six then यहां पे three or eight 11 11 or 11 22 का two carry two or one three four five six seven seven two six zero और अ इस अभी फ्रिक्वेंसिस का सम करूंगा तो मेरे पास सम कितना आ जाएगा 50 वैल्यूस आगी फॉर्मूल करते हैं देखे जरा एक्स बार मीन कैसे लिखेंगे सर सिग्मा एक साई एफाई कैल कोट किया seven two six zero है तो seven two six zero divided by 50 जीरो से यह zero cancel हो गया अब देखो एक्स बार हमार 45.2 यह हमारे पास मीन कैल कोट हो गया कौन से मैथड से डैरेट मैथड से अब आप देखरों यहाँ पर मल्टिप्लाय ज्यादा आपको करना पड़ा कहीं ना कहीं डिफिकल्टी आई आपको मल्टिप्लाय करने में इसको अगर आप और सिंप्लिफाय करना चाहते हो यही ड सिग्मा एफ आई इंटू डी आई अपॉन सिग्मा एफ आई ठीक है अब इस फॉर्मलिक अगॉर्डिंग वैल्टी हम यहाँ पर निकालेंगे सबसे पहले एक्स आई जो अभी हमने डैरेट मैथड में किया था कैसे निकाला था किसे इनका एवरेज डाट इस हांडेड ए इन है तो यहाँ पर इतिनी सारी वैलीऊ से किसी को भी कर सकता हूं तो मैंने यहाँ पर जैसी हमने इसको आऊस्टी कर लिया5 जो है ना यह एजियों मैं ए घ् Will mean को A से represent करते हैं, formula में जो A ही दिख रहा है ना, वो represent करता assume mean को, तो A हमारे पास कितना हमने let कर लिया, 150, तो सबसे पहले अब मैं इसका deviation निकालूँगा, deviation का formula बिखते हैं कि sir, XI minus A, XI की values हमारे पास है, A की value हमने अभी calculate let कर रही है, 150, तो deviation देखी कितने का हो रहा है, sir 110 में से 150 less करेंगे, तो minus का 40, then minus का 20, then 0, फिर 20 और ये हो गया 40, अब हमें क्या करना है sir, FI को DI से multiply करना है, FI into DI करना है, तो FI को DI से multiply कर दीजे, F की values ये रही, ये F की values और ये आपकी पास DI की values, इनको multiply करेंगे, तो minus का 480, पहले 12, 14, 2, 28, तो minus का 280, then 0, then हमारे पास 120, और ये हो गया 400, देखो अपला, इन सब को sum करना है, क्योंकि sigma का sign FI into DI के हागे है, तो इन सभी values को मुझे sum करना है, तो कुछ negative है, कुछ positive है, negative और positive को जब मैं इनको use करके, मैं calculate करूँँगा, तो यह आएगा मेरे पास minus का 240, minus का 240, sigma FI आपके पास already है 50, यहाँ values put कर देते हैं, तो हमारे पास mean calculate हो जाएगा, एक ही value आपने let करी थी, assuming calculate let किया था था न, आपने, 150 को ये लिखा, minus 240 upon 50, 0 से ये 0 cancel, देखो क्या बचा हमारे पास, 150 minus 24 upon 5, 24 में अगर 5 का divide कर दें, तो ये हमारे पास 150 में से less करने के लिए क्या आगया, सब पहले जाएगा 4 टैंस देन डेसिमल और ये 8, 4.8 को less करेंगे तो हमारे पास कितना आजाएगा, 145.2, यही आया मीन, तो ये हमने कौन से method से mean calculate किया, assume mean method से, जब हमने पहले direct method से किया था, तब भी हमारे पास answer किया था, 145.2, अभी भी 145.2 ही हमारे पास answer है, अब इसको और simplify अगर हमें करना है, डेटा को calculation और easy बनानी है, तो हम next method पर बात करेंगे, that is step deviation method, step deviation method कि तो जब हम mean calculate करते हैं, तो उसमें हम formula use करते हैं, x bar is equal to a plus sigma fi into ui upon sigma fi into h, अब देखो, ये values मैं कैसे calculate करता हूँ, सबसे पहले तो x i आपके पास as it is, जो अभी आपने निकला, जितना आप step deviation method में आप भी करोगे, as we mean method में जो करके हैं, उतनी तो table आपको बनानी ही पड़ीगी, इसमें भी, तो ये आपके पास 110, then 130, then 150, 170 और ये 190 आपके पास है, आपने deviation calculate किये थे, अभी कितना है था, d i की values, x i में से a को minus करते हुए, कि आपने सबसे पहले assume किया था, sir 150 को, ये assume किया था, तो हमारे पास deviation है था, minus का 40, minus 20, 0, plus 20, and plus का 40, अब हम calculate कर रहा है, सिखेंगे यहाँ पर ui, ui क्या होता है, कि sir ये होता है, d i upon h, h क्या चीज है, h interval को बताता है, h यहाँ पर क्या है, interval, देखो जड़ा, difference कितने का है, sir, interval कितने का है, 2020 का है, तो 20 का हम divide और कर देंगे, d i की values के अंदर, तो d i में अगर 20 का divide करतें, तो यह हमारे पास किसकी values आजाएगी, ui की, यह आएगा कितना, इसर माइनस का 2, फिर माइनस का 1, 0, 1, 2, अब formula कहता है, f i को ui से multiply करो, तो f की value को आप ui से multiply कर दोगे, यह रही f की value, और simple हो गया न, multiplication, तो देखो, sir, f i into ui, अगर हम यहाँ इस stable के अंदर आगे करें, तो 12, 2s, minus 24, 14, 1s, minus का यह 14, then 8, 0, 0, 0, 6, 1s, 6, 10, into 2, 20, तो plus में हमारे पास 26 है, minus में हमारे पास 38 है, तो 38 में से 26 minus करेंगे, तो यह बचेगा हमारे पास minus का 12, अब minus का 12 आया, यह हमारे पास values आ गई, sigma, f i already, आपके पता है, sir, कितना है, 50, तो values put करते हैं, यहाँ पे, तो mean आएगा, x bar is equal to a, आपने कितना लेट किया था, assuming कितना, 150, plus sigma f i, u i की value, minus का 12, upon sigma f i, that is 50, into h, h, कितना है, 20, 0 से यह 0 cancel हो गया, तो क्या हमारे पास आया, minus का, यह 150, minus 12 को 2 से multiply करके, 24 upon 5, same, वही equation मिल गईगा, जो थोड़ी दर पहले, अभी हमने, assuming में देखी थी, कि sir, यह 150, minus 24 upon 5, वही same, तो यहाँ भी calculate करेंगे, तो कितना आ जाएगा, sir, 145.2, 145.2, यह हमने mean calculate करके देख लिया, तो अगर हमारे पास data किसी भी form में है, हम देख सकते हैं, कि हमारे पास सबसे simplest way, data को calculate करने का कौन सा होता है, step division method के अंदर होता है, तीनों के formula हमने सीख लिए, तो अगर बच्चोट data आपके पास simplified form में है, तो आप direct method apply कर दो, थोड़ा सा complicated हो रहा है, तो आप assuming कर दो, और अगर ज़्यादा complicated है, तो step division method लगा दीजिए, तीनों के थुरू हमने same data का mean calculate किया, और तीनों cases में answer आपको same देखने को मिला, thank you so much guys, thank you so much, thank you for joining with us, bye.